जय हिंद दोस्तों, Indian army non technical general duty GD वालों की जो भर्ती होनी है उसकी भर्ती प्रक्रिया किस प्रकार होगी दोस्तों, इसके बारे में आज मैं आप लोगों को विस्तार से बता रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को इसका ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जो अभी इस समय ऑनलाइन आवेदन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे हो रहा है। और आप इसको ऑनलाइन आवेदन को करने के बाद आप लोगों का 30 या 40 दिन के अंदर एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। जो एडमिट कार्ड आप लोगों का जारी किया जाएगा दोस्तों, वो आप अपना एडमिट कार्ड, अपना जो इनरोलमेंट नंबर मिलेगा उसको डाल के निकालेंगे और जहां भी आपकी रैली भर्ती आपके डिस्ट्रिक्ट में या आपके प्रदेश में जिस भी जगह लगेगी वो आप एडमिट कार्ड लेके वहाँ पे जाओगे। और सबसे पहले दोस्तों आप लोगों का एडमिट कार्ड चेक किया जाएगा। एडमिट कार्ड आपका अगर सही रहेगा तो उसके बाद आपकी हाइट मापी जाएगी। हाइट अगर आपकी हो गई तो हाइट मापने के बाद आपको अंदर बिठाया जाएगा। अंदर बिठाने के बाद दोस्तों 300 या साढ़े तीन सौ का ग्रुप बना के आपको रनिंग के लिए गो किया जाएगा। उसमें दोस्तों जो भी टाइमिंग तो इंडियन आर्मी में वो होती ही नहीं है समझ लो, लेकिन टाइमिंग अभी दे रखा है। लेकिन टाइमिंग मान के चलो कि पाँच दस तक जो भी जवान आएंगे, जो भी मतलब बच्चे आएंगे, उनको रनिंग में पास किया जाएगा। और इसमें रनिंग में टाइमिंग के साथ साथ इसमें नंबर भी दिया जाता है दोस्तों। जो एक्सीलेंट मारता है दोस्तों उसको साठ नंबर दिया जाता है, उसके बाद चालीस नंबर दिया जाता है जो सेकंड ग्रुप में आता है। तो इसी प्रकार मेरे भाइयों आप लोग अगर एक्सीलेंट मारोगे तो आपको साठ नंबर दिया जाएगा, नहीं तो चालीस नंबर दिया जाएगा। उसके बाद अगर जो रनिंग में पास हो जाएंगे उसको चिनअप लगवाया जाएगा। चिनअप में भी दोस्तों चालीस नंबर दिया जाता है और जो दस का दस चिनअप लगाएगा उसको चालीस नंबर दिया जाएगा और जो जैसे कम लगाएगा, सात लगाएगा तो उसको तीस नंबर दिया जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों नंबर डिवाइज कर दिया गया है। और चिनअप लगाने के बाद उसके बाद आप लोगों से झीक झाक करवाया जाएगा, तो इसमें कोई नंबर मार्क नहीं होता है दोस्तों। उसके बाद नाइन मीटर का खड्डा खुदवाया जाएगा, इसमें भी आपको कोई मार्क नहीं दिया जाएगा। इन चारों प्रक्रिया होने के बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट की देखा जाएगा। आपका डॉक्यूमेंट यदि सही है जो आपने ऑनलाइन आवेदन के समय लगाया था, तो उसके बाद आपको दोस्तों मेडिकल टेस्ट के लिए नेक्स्ट दिन बुलाया जाएगा और आपका उसके बाद मेडिकल टेस्ट किया जाएगा। मेडिकल टेस्ट में दोस्तों आपका हाथ, पैर, आँख, दांत, नाक, मुंह, मतलब पूरे शरीर की हाइड्रोसिल की जांच की जाती है। और यदि आप मेडिकल में फिट हैं तो 40 दिन के बाद आपका रिटन एग्जाम किया जाएगा। वो आपके भर्ती जो भी आपका यारो है भर्ती का, वहाँ पे आपका रिटर्न एग्ज़ाम आपके लिए आपको बुलाया जाएगा। इसकी जो परीक्षा है ऑफलाइन होगी दोस्तों, और 40 दिन के बाद इसका रिटर्न एग्ज़ाम होगा। अगर कोई भी हमारा भाई रिटर्न अरे सॉरी मेडिकल एग्ज़ाम में फेल होता है मेडिकल टेस्ट में, तो उसको 40 दिन की जो मोहलत दी जाती है उसी के अंदर वो मेडिकल करवा के और ले जाके अपने यारों में वो दे सकता है कि हाँ सर मेरा मेडिकल पास हो गया, तो उसको भी परीक्षा में सम्मिलित कर लिया जाएगा। आप जाके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और जो भी एग्ज़ाम में पास हो जाएगा वो इंडियन आर्मी अग्निवीर के तौर पे ज्वाइनिंग करेगा और उसके बाद उसको अलग अलग ट्रेनिंग सेंटरों में ट्रेनिंग नौ महीने की कराई जाएगी। और ट्रेनिंग पूरा होने के बाद दोस्तों आपको ये नहीं मानना है कि हम फिक्स हो गए, आप चार साल तक ऐसे ही रहेंगे। उसके बाद चौथे साल, हर साल आपका टेस्ट होगा, लेकिन चौथे साल फाइनली आपका चारों साल का मिला के मेडिकल का, फिजिकल का और रिटन का आपको फाइनली देखा जाएगा। जो बंदा सबसे बढ़िया बेहतरीन प्रदर्शन चार साल के अंदर किया रहेगा उसको इंडियन आर्मी रखेगी, बाकी जना को घर के लिए भेज देगी और जो घर को भेजेगी उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं।